जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी प्यारे साथियों का बहुत बहुत स्वागत है BA Semester Wala में। साथियों आज की क्लास बहुत ही शानदार होने वाली है, तो लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। इस क्लास में दोस्तों हम लोग कवर करेंगे BA third year six semester exam 2024-25 medieval history यानी मध्यकालीन इतिहास। देखिए मध्यकालीन इतिहास का पेपर टू है जिसमें आपका ऑप्शनल आएगा, ठीक है, यानी चार पेपर आपका Medieval History का होता है। जो पेपर फर्स्ट है वो तो सभी के लिए अनिवार्य होता है, लेकिन जो पेपर सेकंड होता है उसमें ऑप्शनल आता है, तीन पेपर होता है, ठीक है। तो मैंने तीनों के क्लास करा दिए हैं, ठीक है, और Paper-1 के भी क्लास करा दिए हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जा कर के देख लीजिएगा, ठीक है। अच्छा, इसमें पेपर टू है, पेपर का नाम क्या है ये जानना आपके लिए बहुत अनिवार्य है। क्यों अनिवार्य है? क्योंकि जो आपके एडमिट कार्ड पर लिखा रहेगा वही आपको एग्जाम में देना पड़ेगा। ऑप्शनल में दोस्तों पेपर का नाम है आपका social cultural and economic history of medieval India, 1700 ईस्वी से लेकर के 1900 ईस्वी तक, ठीक है। यानी दोस्तों मध्यकालीन भारत का सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक इतिहास है 1700 ईस्वी से लेकर के 1900 ईस्वी तक का, ठीक है। ये आपके पेपर का नाम है, यही आपके एडमिट कार्ड पर भी लिखा रहेगा। देखिए जो आप अगर आप फिफ्थ सेमेस्टर में इसका एग्जाम दिए हैं तो सिक्स सेमेस्टर में भी यही आपको एग्जाम देना पड़ेगा इसी पेपर का, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। चलिए ये क्लास टू है और यूनिट टू है। यूनिट टू से आने वाले टॉप चालीस M C Qs with notes, ठीक है। जैसे फिफ्थ सेमेस्टर में मैंने आपको नोट्स पढ़ाया था, कई सारे आपके प्रश्न नोट्स से आ रहे थे, ठीक है। तो इसी तरह से की पॉइंट को ध्यान में रखते हुए, ठीक है, की पॉइंट्स को मिस मत करिएगा, बहुत ही शानदार होते हैं। चलिए दोस्तों इसमें देखते हैं पहला प्रश्न आपका क्या है। देखिए इसमें पहला प्रश्न आपका पूछा है, सर सैयद अहमद खान ने मुस्लिम शिक्षा सम्मेलन नामक संस्था की स्थापना कब की थी? तो साथियों यह 1886 में की थी, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर दो देखते हैं क्या पूछा है। प्रश्न नंबर दो आपका पूछा है साथियों इसमें, फराजी आंदोलन की स्थापना कब हुई? फराजी आंदोलन की स्थापना 1818 ईस्वी में हुई, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अच्छा, आपके दिमाग में प्रश्न आ रहा होगा कि सर फराजी आंदोलन जो था इसकी स्थापना किसने करी थी? तो चलिए बताते हैं। देखिए फराजी आंदोलन की स्थापना 1818 में हाजी शरीयतुल्लाह ने की थी, ठीक है, ध्यान रखिएगा, हाजी शरीयतुल्लाह जी ने फराजी आंदोलन की स्थापना की थी 1818 में। अच्छा, फराजी आंदोलन क्या था? तो यह एक धार्मिक सुधार आंदोलन था जिसका मकसद पूर्वी बंगाल में मुसलमानों के बीच मौजूद गैर इस्लामिक प्रथाओं को खत्म करना और उन्हें अपने कर्तव्यों के प्रति जागरूक बनाना था, ठीक है। चलिए उम्मीद है साथियों आपको समझ में आ रहा होगा, क्लास अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा। 80% बच्चे ऐसे हैं, छात्र छात्राएं जो सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर करें हमें, ठीक है। मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है और सबसे बड़ी जिम्मेदारी आपकी ये है कि इस क्लास को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, एक शेयर ज़रूर करिएगा, मुझे आपसे बहुत उम्मीद है। चलिए तीसरा प्रश्न देखते हैं साथियों क्या है, फरादी आंदोलन की स्थापना किसने किया था? बताइए फरादी आंदोलन की स्थापना किसने किया था भैया? हाजी शरीयतुल्लाह ने किया था, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर चार क्या पूछा है साथियों, बहुत ही शानदार प्रश्न क्या है, देखिए अलीगढ़ आंदोलन से संबंधित अन्य नेता थे चिराग अली, नजीर अहमद, अल्ताफ हुसैन, ये अहमद है, ठीक है, ध्यान रखिएगा अहमद, ये सभी क्या है भैया, ये तीनों नेता अलीगढ़ आंदोलन से संबंधित है, ठीक है। अच्छा, और भी अलीगढ़ आंदोलन के नेता हैं तो ध्यान रखिएगा, ठीक है, अलीगढ़ आंदोलन से जुड़े कुछ अन्य नेता ये रहे, पहले हैं आपके इसमें चिराग अली, अल्ताफ हुसैन, मौलाना शिबली नोमानी, नजीर अहमद, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर पाँच देखते हैं साथियों क्या है, अहमदिया आंदोलन के नेता थे, अहमदिया आंदोलन के नेता मिर्जा गुलाम अहमद थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अच्छा, इसमें की पॉइंट है, ध्यान रखिएगा, मिर्जा गुलाम अहमद का जन्म अठारह सौ उनतालीस में भारत के पंजाब प्रांत के कादियान गांव में हुआ था। उन्होंने अठारह सौ नवासी में अहमदिया आंदोलन की स्थापना की थी। चलिए प्रश्न नंबर छः देखते हैं, बहुत ही शानदार प्रश्न है साथियों, तत्वबोधिनी सभा का संस्थापक कौन था? तत्वबोधिनी सभा का संस्थापक देवेंद्र नाथ टैगोर जी थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। अच्छा, इसमें याद रखिएगा साथियों, तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक देवेंद्र नाथ टैगोर थे। उन्होंने 6 अक्टूबर अठारह सौ उनतालीस को कलकत्ता में इस सभा की स्थापना की थी, ठीक है। तत्वबोधिनी सभा की स्थापना कब हुई थी? 6 अक्टूबर अठारह सौ उनतालीस। किसने की थी भैया? देवेंद्रनाथ टैगोर ने। कहाँ करी थी? कोलकाता में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। देखिए कभी-कभी क्या होता है आपके एग्जाम में, ये सन, सन तो पूछता ही है, इसमें सा, साथ में आपका डेट देता है, तो डेट याद करना बहुत ही ज़रूरी है, ध्यान रखिएगा। ये लास्ट ईयर है, आपके प्रश्न का लेवल ऊपर रहेगा, ध्यान रखिएगा। इसमें साथियों प्रश्न नंबर सात क्या है, भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? भारत सेवक समाज की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। अच्छा, इसमें ध्यान रखिएगा, भारत सेवक समाज या the servant of India society की स्थापना 12 जून 1905 को गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। देखिए कभी-कभी क्या होता है एग्जाम में, जो ये लिखा है भारत सेवक समाज, ठीक है, तो इसकी जगह ये लिख करके देता है the servant of India society, ठीक है, इस तरह से इंग्लिश में लिख करके देता है, तो कंफ्यूज मत होइएगा, इसलिए मैंने दोनों बता दिया आपको, ठीक है, अब आपका उत्तर गलत नहीं होगा। चलिए आठ नंबर प्रश्न देखते हैं क्या है, ब्रह्म समाज का सिद्धांत आधारित है, तो एक देववाद पर ब्रह्म समाज का सिद्धांत आधारित है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर नौ देखते हैं आपका क्या पूछा है, भारत में पुनर्जागरण आंदोलन का अग्रणी दूत था। भारत में पुनर्जागरण आंदोलन का अग्रणी दूत राजा राम मोहन राय थे, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर दस क्या है साथियों? भक्ति काल उदय इस्लामी आक्रमण की प्रतिक्रिया स्वरूप मानने वाले विद्वान हैं, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या है साथियों? कबीर की वचनावली की सबसे प्राचीन प्रति कब लिखी गई? तो सबसे प्राचीन प्रति जो लिखी गई थी कबीर की वचनावली की साथियों 1512 ईस्वी में लिखी गई थी, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चलिए बारह नंबर प्रश्न क्या है, बहुत ही शानदार है। ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई, बताइए। बहुत ही शानदार प्रश्न है। 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना हुई थी। किसने की थी भैया? तो ब्रह्म समाज की स्थापना 20 अगस्त 1828 को कलकत्ता यानी अब कोलकाता में हुई थी। इसकी स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी, ठीक है। चलिए उम्मीद है साथियों आपको अच्छा लग रहा होगा क्लास, ठीक है, मज़ा आ रहा होगा तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। चलिए तेरहवां प्रश्न क्या है आपका? मिर्जा गुलाम अहमद ने अपने आप को मसीहा कब घोषित किया? तो जो मिर्जा गुलाम अहमद थे इन्होंने अट्ठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में अपने आप को मसीहा घोषित कर दिया था, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर चौदह क्या है आपका साथियों? देवबंद आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? देवबंद आंदोलन साथियों तीस मई अठारह सौ छियासठ को प्रारंभ हुआ था, ठीक है। अच्छा, इसमें कुछ की पॉइंट से ध्यान दीजिएगा। इसमें देखिए, देवबंद आंदोलन की शुरुआत अठारह सौ छियासठ में उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जिले के देवबंद में हुई थी। इस आंदोलन के संस्थापक मोहम्मद कासिम नानोतवी और रशीद अहमद गंगोही थे। इसका उद्देश्य क्या था भैया? ब्रिटिश शासन को खत्म करना और मुस्लिम समुदाय को शिक्षित करके मजबूत बनाना, ठीक है। चलिए उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। प्रश्न नंबर पंद्रह क्या है? दारुल उलूम देवबंद की आधारशिला हाजी आबिद हुसैन व मौलाना कासिम नानौतवी ने कब रखी थी? तो साथियों तीस मई अठारह सौ छियासठ को रखी थी। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आपका। प्रश्न नंबर सोलह क्या है? सर सैयद अहमद खां का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म अठारह सौ सत्रह ईस्वी में हुआ था, ठीक है। सर सैयद अहमद खान का जन्म सत्रह अक्टूबर अठारह सौ सत्रह को दिल्ली में हुआ था। उनका निधन सत्ताईस मार्च अठारह सौ अंठानवे को अलीगढ़ में हुआ था, ठीक है। जन्म और मृत्यु मैंने दोनों बता दिया और आपको डेट भी बता दिया, ठीक है। डेट जरूर याद रखेंगे। प्रश्न नंबर सत्रह क्या है? सर सैयद अहमद खां अंग्रेजों के थे, दुश्मन थे, वफादार थे, विद्रोही थे या क्रांतिकारी? तो सर सैयद अहमद खान अंग्रेजों के वफादार थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलिए अट्ठारह नंबर प्रश्न देखेंगे क्या है? असबाब ए गदर किसकी रचना है? असबाब ए गदर सर सैयद अहमद खां की रचना है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर उन्नीस क्या है साथियों? बहुत ही शानदार प्रश्न है। सर सैयद अहमद खान ने कंपनी की सेवा कब स्वीकृत या फिर स्वीकार किया? कंपनी यानी ईस्ट इंडिया कंपनी अंग्रेजों की, ठीक है, तो अठारह सौ सैंतीस में, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अच्छा, इसमें मैं कुछ आपको आंदोलनों के नाम बता रहा हूँ, ध्यान रखिएगा, ये सभी आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। वहाबी आंदोलन कब हुआ था? अठारह सौ छब्बीस ईस्वी में। अहमदिया आंदोलन अठारह सौ नवासी ईस्वी में। देवबंद आंदोलन अठारह सौ छियासठ ईस्वी में। अलीगढ़ आंदोलन अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में। देखिए आप लोग इसका PDF जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। PDF Telegram Group का लिंक दिया गया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वीडियो के ठीक नीचे आपको PDF मिल जाता है, वहां से डाउनलोड करके अपना रख लीजिए। इसमें आपको क्या होता है कि आपका रिवीजन भी होता रहेगा और आपको इसमें इंपॉर्टेंट जो नोट्स हैं वो मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए बीस नंबर प्रश्न क्या है, एनी बेसेंट द्वारा स्थापित होम रूल लीग में कौन सा मुस्लिम नेता शामिल हुआ था? तो मोहम्मद अली जिन्ना जी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका बीस का। चलिए प्रश्न नंबर इक्कीस देखेंगे आपका क्या है साथियों, ठीक है, इसमें मैं थोड़ा चेंज करूंगा। चलिए, निम्न में से कौन वहाबी आंदोलन का नेता था? बताइए। बहुत ही शानदार प्रश्न है, अभी मैंने ऊपर पढ़ाया आपको। सर अहमद सऊदी, सैयद अहमद बरेलवी, ये कौन थे? ये वहाबी आंदोलन के नेता थे भारत में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर बाईस क्या है, अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन थे? अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक सर सैयद अहमद खान थे, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। चलिए प्रश्न नंबर तेईस क्या है, वहाबी आंदोलन का संबंध था। वहाबी आंदोलन का संबंध मुस्लिमों से था, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर चौबीस क्या है, वहाबी आंदोलन को और किस नाम से जाना जाता है? तारी तरीका ए मुहम्मदी, वलीउल्लाही, ये दोनों नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ए और बी दोनों। प्रश्न नंबर पच्चीस आपका पूछा साथियों, वहाबी आंदोलन का संस्थापक कौन था? तो वहाबी आंदोलन के संस्थापक मुहम्मद इब्न अब्द अल वहाब थे, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर छब्बीस है, अलीगढ़ आंदोलन किसके सहयोग में था? अलीगढ़ आंदोलन अंग्रेजी शिक्षा, ब्रिटिश सरकार, ये दोनों के सहयोग में था, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए सत्ताईस नंबर प्रश्न क्या है, सर सैयद अहमद खान ने साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना कब की? तो अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में की, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अच्छा, इसमें की पॉइंट से ध्यान रखिएगा, सर सैयद अहमद खान ने नौ जनवरी अठारह सौ चौंसठ को गाजीपुर में साइंटिफिक सोसाइटी का गठन किया था, ठीक है, आपका स्थान भी पूछता है तो याद रखिएगा गाजीपुर में, ठीक है। प्रश्न नंबर अट्ठाईस क्या है, मुहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना कब की गई? तो इसकी स्थापना अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी में की गई थी, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका।
अच्छा, इसमें की पॉइंट्स है, ध्यान रखिएगा, बहुत ही मजा आएगा। देखिए, सर सैयद अहमद खान ने 1875 में अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंट कॉलेज की स्थापना की थी। दो साल बाद यह कॉलेज मदरा सॉरी मदरसातुल उलूम मुसलमानन ए हिंद के नाम से जाना जाने लगा। बाद में यह कॉलेज मशहूर अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में विकसित हुआ। ठीक है, चलिए। अच्छा, 1875 में Aligarh Mohammedan Anglo Orient college की स्थापना हुई थी। दो साल बाद यानी 1877, ठीक है, 1877, 8 जनवरी 1877 को अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंट कॉलेज की नींव रखी गई थी। ठीक है, कॉलेज की स्थापना समारोह में उस समय के वायसराय कौन थे? लॉर्ड लीटन और बनारस के नरेश शंभू नारायण भी शामिल हुए। ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। उनतीस नंबर प्रश्न देखेंगे क्या है, अहमदिया आंदोलन की स्थापना कब हुई? अहमदिया आंदोलन की स्थापना 23 मार्च अठारह सौ उन्यासी यानी 1889। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आपका। प्रश्न नंबर तीस क्या है, अहमदिया आंदोलन के संस्थापक थे? तो मिर्जा गुलाम अहमद अहमदिया आंदोलन के संस्थापक थे। प्रश्न नंबर इकतीस क्या है साथियों, अहमदिया आंदोलन कैसा आंदोलन था? तो अहमदिया आंदोलन धार्मिक आंदोलन था। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर थर्टी टू क्या है, प्रश्न नंबर थर्टी टू में देखते हैं। ठीक है, एक सेकेंड। चलिए प्रश्न नंबर थर्टी टू है आपका, अहमदिया आंदोलन के संस्थापक मिर्जा गुलाम अहमद का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था 1835 ईस्वी में। कहाँ हुआ था ध्यान रखेंगे, सॉरी ये देखिए आप की पॉइंट्स में देखिए बहुत ही शानदार तरीके से, मिर्जा गुलाम अहमद का जन्म लगभग 1835 कादियान, ठीक है, अभी मैंने ऊपर आपको पढ़ाया है, भारत में हुआ था और इनकी मृत्यु 26 मई 1908 को लाहौर में हुआ था। ठीक है, उम्मीद है साथियों अब आपको इनके बारे में अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए प्रश्न नंबर तैंतीस क्या है, देखिए सर सैयद अहमद खान ने निम्नलिखित में से किस संगठन की स्थापना की थी? तो अखिल भारतीय मोहम्मडन शैक्षिक सम्मेलन की स्थापना की थी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। अच्छा, इसमें की पॉइंट से ध्यान रखिएगा, मुस्लिम लीग का जन्म अखिल भारतीय मोहम्मडन शैक्षिक सम्मेलन के बीसवें सत्र में हुआ था, जिसे 1886 में अलीगढ़ में सैयद अहमद खान ने स्थापित किया था। अगला प्रश्न देखेंगे, चौंतीस नंबर प्रश्न क्या है साथियों आपका, अलीगढ़ के मुस्लिम एंग्लो ओरिएंट कॉलेज की स्थापना 1875 में किसके द्वारा की गई? बहुत ही शानदार प्रश्न है, सैयद अहमद खान के द्वारा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर थर्टी फाइव क्या है, फराजी कौन थे? बहुत ही शानदार प्रश्न है। फराजी जो थे साथियों हाजी शरीयतुल्लाह के अनुयायी थे। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स क्या है, नाइनटीन फाइव में यानी 1905 में भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? तो गोपाल कृष्ण गोखले जी ने की थी। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, अभी मैंने ऊपर आपको पढ़ाया है, ठीक है। प्रश्न नंबर थर्टी सेवन क्या है, देवबंद आंदोलन का नेता कौन नहीं था? नहीं था पूछा है, तो सर सैयद अहमद खान जो है भैया ये आपके देवबंद आंदोलन के नेता नहीं है, ठीक है, इसे याद रखिएगा। रशीद अहमद गंगोही तथा एम कासिम नानोतवी, एम उल हसन, ठीक है, ये लोग देवबंद आंदोलन के नेता थे। ऊपर मैंने अभी आपको पढ़ाया है, ठीक है, अच्छी तरीके से। प्रश्न नंबर अड़तीस क्या है, मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन 1940 की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा की गई थी। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर थर्टी नाइन क्या है साथियों, उनतालीस नंबर प्रश्न है आपका, 1934 के बाद मुस्लिम लीग का प्रमुख प्रवक्ता कौन बना? तो बना था आपका Mohammad Ali Jinnah. Option number D correct है आपका। प्रश्न नंबर चालीस क्या है, बहुत ही शानदार प्रश्न है, देखिए 27 दिसंबर अठारह सौ इक्यानवे को पंजाब के कादियान में किस सामाजिक धार्मिक सुधारवादी आंदोलन ने अपने पहली आम सभा आयोजित की? तो अहमदिया जी ने की, ठीक है। अहमदिया जो था भैया 27 दिसंबर अठारह सौ इक्यानवे को पंजाब के कादियान में, ठीक है, अपना पहला सामाजिक धार्मिक सुधारवादी आंदोलन सभा आयोजित किया था, ठीक है। चलिए, उम्मीद है साथियों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, ये क्लास अच्छा लगा होगा। प्लीज़ सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा, एक लाइक करके जाइएगा, ठीक है। इस क्लास को शेयर करना आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है, और आपसे रिक्वेस्ट भी है। जल्दी मिलते हैं साथियों नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिएगा।